हेलो फ्रेंड्स नीट 2021 स्टुडेंट्स के लिए बिग ब्रेकिंग नियूस तो गैज नीट 2021 स्टुडेंट्स के लिए एक अच्छी खुस खबरी है नीट यूजी 2021 का रिजल्ट का वेट कर रहे थे स्टुडेंट्स काफी लंबे टाइम से तो गैज आज आपका जो इंतजार था वो खतम हुआ आज से आप नीट यूजी 2021 का रिजल्ट देख पाएंगे अब गैज मैं आपको बताने वाली हो इस वीडियो में की नीट यूजी का रिजल्ट आप कहा से देख सकते है फाइनल आंस्वर की भी आज आपके रिलिस कर दी जाएगी और नीट का जो स्कॉर कार्ड है और इंडिया रिंक है वो पूरा आज आपको मिलने वाला है गैज इससे पहले गैज योदि आप मेरी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर किसेगा ताकि आपके एकजाम, रिजल्ट, कट ओफ, काउंसलिंग प्रोसेस और एडमिशन से रिलेटीड की पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे तो गैज अभी यही माना जा रहा है कि आज शाम पाँच बजे से आप नीट का रिजल्ट देख पाएंगे आप नीट का रिजल्ट देख सकते है क्योंकि एंडी की तुरू नीट का रिजल्ट जो है वो रेडी कर लिया गया था बहुत पहले और अब पब्लिस किया जाएगा आपकी जो वेबसाइट है उसके उपर जो एंडी की ओफिशल वेबसाइट है ठीक है तो उसके उपर ओफिशली अप्लोड किया जा रहा है तो आप बहुत जल्द उसको देख पाएंगे डाउनलोड कर पाएंगे अपना स्कॉर कार्ड अपना ओल इंडिया रेंक और साथ में गया है जो फाइनल आंस्वर की जो अब तक रिलिज नहीं की गई है एंटे के थू आप सबी को पता है प्रोविजिनल आंस्वर की रिलिस कर दी गई थी अबजेक्शन रेस करने का टाइम दिया गया था उसके बाद फाइनल आंस्वर की ओफिशल आंस्वर की आनी थी लेकिन आई नहीं ठीक है तो वो भी आपकी आज ही जारी कर दी जाएगी तो जैसे ही आ चैनल सब्सक्राइब जरूर रखेगा और बैल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए गा ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपके पास आ सके अब देखिए हम चलते हैं न्यूज में सोचल मीडिया में क्या चल रहा है नीट यूजी के एकजाम रिजल्ट को लेक तो गाइज यह मैंने न्यूजपेपर ओपन कर दिया है ठीक है टाइम्स का न्यूजपेपर मैंने ओपन किया है तो गाइज हम सबसे पहले यही बात करेंगे कि जो रिजल्ट है वो आपका कब जारी कर दिया जाएगा कहाँ जारी किया जाएगा तो गाइज यह बोला जा रहा है कि एंट इस लाइकली तो रिलिज एंड नीट रिजल्ट तु थाजन ट्विट यूजपेपर आपको अपने डालने पड़ेगी लाइक एप्लिकेशन नंबर पासवर्ड और सिक्यूरिटिटे पेन तो आप फिटेटी जो रिजल्ट है वो प्रिपेर कर चुका है जो फिक्स बाइचनल मेडिकल कमिशन डिरेक्रेटरी जनरल और हेल्ल सविचे सेंटल कांसल अंड इंडियन मैडिशिन और सेंट्रल काउंसिल ओफ होमियोपैथी नेक्स्ट जो मेन इंपोर्टेंट पाइंट है रिजल्ट वुड अल्सो पी यूज़ फोर एड्मिशन टू बीवीज़ एड्मिशन टू अब तक क्या था कि यह यूज़ किया जाएगा BVSC और AH कोर्स के लिए भी ठीक है वेटरिनरी कोल इस अंडर दा 15 परसेंट कोट अफ दा वेटरिनरी काउंसिल ओफ इंडिया ठीक है नेक्स्ट जो इंपोर्टेंट पाइंट है वो है अपोन सेलेक्शन अंडर दा PWD category the candidate will have to appear before the disability assessment board after the declaration of the result next important point है the result of need 2021 of the candidate who insults in unfair means practices would be cancelled and will not be declared ठीक है जो भी unfair need 2021 में पाया गया है student उनका जो exam में वो cancel कर दिया जाएगा और result declare नहीं क्या जाएगा जो answer की है finalized after the challenge received would be treated as final other entities of central or state government can utilize need result 2021 for admission purpose under their rules and you would release the merit list or all India rank as per qualifying criteria and other norms तो guys आज finally आपका need का result जो है वो जारी हो जाएगा और ये पूरे जितने भी points आपको बताएगा है तब आपको मिलेंगे साथ में merit list आपकी जारी कर दीजाएगी नीट के students की NTA के दूरू ठीक है guys फिर भी कोई doubt होता है तो comment box में comment कर सकते है वीडियो पसंद आती है तो like and share जरूर किस जगा और गाये चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले के दूर से वर्तारिज़ के लिए दाद़